सीधा चलेंगे Delhi, जहां पर पर्यावरण मंत्री गोपाल राय प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। क्या कुछ कह रहे हैं, आइए सुन लेते हैं।
बहुत सारे पार्क हरे भरे हैं, बहुत सारे पार्क हैं जो अनडेवलप्ड हैं। तो Delhi के सभी पार्कों के अंदर हरियाली पैदा किया जाए, इसको लेकर के सरकार काम शुरू कर चुकी है। Delhi के अंदर फॉरेस्ट सिटी डेवलप करने के प्रोजेक्ट पर भी सरकार ने काम शुरू कर दिया है। Delhi के अंदर जो चूंकि धीरे धीरे सारा शहर अर्बनाइज होता जा रहा है, तो लोग अपने घरों पर अर्बन फार्मिंग करें, इसके लिए भी अभी कैबिनेट ने डिसीजन लिया है कि Delhi के अंदर शहरी खेती को प्रोत्साहित किया जाएगा। उसको लेकर के Delhi के लोगों को ट्रेनिंग दी जाएगी, उसके लेकर के अभियान चलाया जाएगा। Delhi के अंदर अभी सिंगल यूज प्लास्टिक एक तारीख से बैन हो चुका है, जिसमें नब्बे आइटम्स हैं। नब्बे आइटम्स को लेकर के कई लोगों के कई तरह के कंफ्यूजन है। तो अभी इन्फोर्समेंट के साथ साथ अवेयरनेस कैंपेन को चलाने का हमने निर्णय लिया है, जिससे लोगों को अवेयर किया जा सके कि कौन कौन आइटम्स बैन है और कौन कौन आइटम्स बैन नहीं है। जैसे हमने कई जगह ये बात सुनी, कई लोगों ने मुझसे कहा कि अभी मैं मार्केट गया था और वहां पॉलिथीन की थैली बिक रही है, आप लोग तो कह रहे हैं बैन है। तो Delhi के अंदर पचहत्तर माइक्रॉन के नीचे की पॉलिथीन की थैली बैन है, उसके ऊपर की थैली बैन अभी नहीं है। Delhi के अंदर जैसे कई लोगों ने कहा कि भाई थाली प्लेट जो है खाने वाली प्लास्टिक की बैन है, गिलास बैन है, लेकिन अभी तो बोतल का पानी बिक रहा है, अभी बोतल का पानी बैन नहीं है। एक एक चरणबद्ध तरीके से उस पर सरकार निर्णय ले रही है और आगे बढ़ रही है। तो अभी जो उन्नीस आइटम बैन हुए हैं उसको लेकर के जागरूकता फैलाना और साथ ही साथ उसका अल्टरनेट क्या हो सकता है उसको लोगों को प्रचारित करना, जिसके लिए अभी हमने एक शुरुआत की थी त्यागराज स्टेडियम में जो सिंगल यूज प्लास्टिक विकल्प मेले के रूप में, उसे और कैसे नीचे ले जाया जाए उसके लिए काम करना। साथ ही साथ जो हमारा वायु प्रदूषण है, जिसमें व्हीकल पोल्यूशन जो हमें होता है, खासतौर से जो Delhi के अंदर व्हीकल पोल्यूशन का जो कंट्रीब्यूशन है उसको लेकर के, और जो Delhi के अंदर डस्ट पोल्यूशन है उसको लेकर के, जो बायोमास बर्निंग होती है उसको लेकर के हम कैंपेन को आगे खासतौर से विंटर में बड़े स्तर पे चलाने वाले हैं। उसके साथ साथ Delhi के अंदर जो जल प्रदूषण है उसको लेकर के भी सरकार बहुत सारे इनिशिएटिव्स ले रही है। साथ ही साथ अब बहुत तरह के चूंकि गाड़ियां बढ़ रही हैं तो ध्वनि प्रदूषण भी बढ़ रहा है, उसको लेकर के भी हम काम जो है उसको शुरू करने जा रहे हैं।
तो इस तरह के जितने अभियान सरकार की तरफ से चलाए जा रहे हैं, उसमें अब तक Delhi के लोगों के भरोसे और सहयोग से ही ये सफलता की तरफ बढ़े हैं। चाहे Delhi में हमने ऑड इवन लागू किया, ऑड इवन की जो सफलता है, दुनिया के बहुत सारे देशों में ऑड इवन लागू हुआ लेकिन फेल हो गया। Delhi के लोगों ने ऑड इवन को सफलतापूर्वक इंप्लीमेंट किया तो केवल प्रशासन के दम पे नहीं, सरकार के दम पर नहीं, लोगों ने वॉलेंटरली उसको कंट्रीब्यूट किया, लोगों ने एक दूसरे को अवेयर किया, लोगों ने एक दूसरे को समझाया। उसी तरह से जैसे हम रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ कैंपेन करते हैं, वो केवल प्रशासन के दम पे इंप्लीमेंट नहीं हो सकता है। इसलिए हम लोगों का मानना